Hello दोस्तों, आज मैं बताने वाला हूँ आपको धारी देवी के बारे में, ठीक है। तो हम आज जाने वाले हैं धारी देवी, जहाँ मैं आपको पूरी जानकारी बताऊंगा माता धारी देवी के बारे में कि ये कहाँ है, ठीक है। इसके बारे में पूरी जानकारी मैं दूंगा आपको। तो चलो शुरू करते हैं आज के ब्लॉग हम। तो फाइनली जो है मैं घर से निकल चुका हूँ, है ना, भाई के साथ। तो शुरू करते हैं हम आज का ब्लॉग, है ना। तो welcome आप सभी का मेरे S P vlog eight nine में स्वागत है आपका। फाइनली जो है मौसम ख़राब था, जिस कारण मैंने आपसे बोला था कि मैं शायद ही जो है बीच में ब्लॉग नहीं बना पाऊँगा, है ना। तो अब हम जो आ चुके हैं वो हिंडोला खाल से काफ़ी दूर आ चुके हैं, है ना। यहाँ जो मौसम देखो कितना सुहाना है। रियल में दोस्तों सच में मुझे बिलीव ही नहीं हो रहा है ना, इतना अच्छा मौसम हो रखा है और ड्राइविंग करने में बहुत ही मज़ा आ रहा है ना। तो हम जो है अभी यहाँ से निकल रहे हैं ना धीरे धीरे करके, देखते हैं अब आगे कहाँ पे रुकेंगे, क्या होगा पता लग जाएगा आपको। अब जो हम यहाँ पे श्रीनगर वाली रोड पे यहाँ पे पहुँच गए हैं ना। तो इस रोड पे जो है बहुत ही बढ़िया मज़ा आने वाला है आज, क्योंकि रोड जो है काफ़ी खाली भी है, ना ही कोई ट्रैफिक है यहाँ पे रोड पे, देख सकते हैं आप, खाली रोड है बिल्कुल। और ये जो मार्केट है यहाँ पे हम बागवान में पहुँच गए हैं ना, तो काफ़ी प्यारा मार्केट है यहाँ पे। कुछ भी चीज़ मतलब सारी चीज़ें आपको यहाँ पे उपलब्ध हो जाएगी, किसी चीज़ की आपको यहाँ पे दिक्कत नहीं होगी, है ना। तो भगवान के जो मार्केट से हम ये पार करते हुए अब हम जाएंगे मलिथा होते हुए, फिर हम कीर्तनगर जाएंगे और कीर्तनगर से फिर हम श्रीनगर, और वहाँ से जो है पंद्रह किलोमीटर है हमारा धारी देवी। तो अभी आप देख सकते हैं हम पहुंच चुके हैं यहाँ पे कीर्तनगर में, ठीक है। कीर्तनगर में हम यहाँ पहुंच गए। यहाँ अलग-अलग रूट जो कट जाते हैं अंदर, चौरास के लिए यहाँ से अलग कट जाता है, और ये आपका केदारनाथ के लिए ये सीधा रोड जिस पे हम जा रहे हैं, है ना, पुल के ऊपर। तो ये आप देख सकते हैं यहाँ पे। तो हम जा रहे हैं यहाँ से श्रीनगर, अब पहुँचेंगे हम यहाँ से श्रीनगर। ये कीर्तिनगर पुल है यहाँ पे, है ना। सामने जो है देखो सुमो या मैक्स लग रखी है यहाँ पे बहुत सारी, अलग-अलग रूट कट जाते हैं यहाँ से। तो ये फाइनली हम चलते हुए श्रीनगर की ओर।
ये प्यारा सा मार्केट जो है कीर्तिनगर का, ये सुंदर सुंदर मकान यहाँ पे देख सकते हैं आप, है ना। काफ़ी अच्छा मौसम भी सुहाना है, एकदम कड़क धूप आ रखी है यहाँ, देख सकते हैं। और गर्मी भी जो है काफ़ी हल्की फुल्की है यहाँ, क्योंकि जहाँ भी नदी के किनारे होता है तो वहाँ उमस कह सकते हैं आप होती है वहाँ पे थोड़ा। और ये श्रीनगर आप पहुँच चुके हैं हम श्रीनगर में, यहाँ पे, है ना। अच्छा है यहाँ पे भी काफ़ी मौसम देखिए। और ज़्यादा भीड़ भाड़ भी नहीं है अभी, क्योंकि भीड़ जो है जून जुलाई के आसपास ही रहती है। अगस्त में धीरे धीरे काफ़ी कम हो जाती है भीड़। अब जो है हम स्थानीय लोग जितने भी उत्तराखंड के जो है इधर उधर हम घूम सकते हैं इस टाइम यहाँ पे। हल्का थोड़ा बहुत ये है कि बरसात में मौसम ख़राब रहता है, सड़कें ख़राब रहती है। और ये जो है डैम पूरा पानी देख सकते हैं आप पूरा, है ना। ये जो हाइडिल पावर प्रोजेक्ट है जो 303 मेगावाट का है यहाँ पे बना हुआ, ये पूरा पानी है इसका। पानी भी जो है यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा है, क्योंकि ऊपर जो है केदारनाथ ऊपर पहाड़ों पे सारी बारिश हो रही है, तो पानी भी जो है काफ़ी है ज़्यादा यहाँ पे, है ना, देख सकते हैं। और हम जा रहे हैं अभी धारी देवी की ओर आगे बढ़ते हैं, है ना। तो रोड भी एकदम खाली है, बिल्कुल सुनसान। एक एक आध कोई कोई गाड़ियाँ यहाँ से जा रही है, या फिर हिमगिरी की बसें जा रही है अपनी यहाँ की। अब ये फाइनली जो है हम माँ के दर्शन हो गए, हमें मंदिर दिख गया। मैं काफ़ी देर से प्रतीक्षा कर रहा था ना, भाई को बोल रहा था कि कब दिखेगा मंदिर, कब दिखेगा, क्योंकि श्रीनगर से जो है मंदिर पंद्रह किलोमीटर है हमारा यहाँ से, ठीक है। ये है पूरा जो है पहाड़ी आप देख सकते हैं सामने। अभी जो है मंदिर पहुँचने ही वाले हैं, है ना। देखिए आगे आगे जो है बस से कुछ लोग उतर रहे हैं, वो भी शायद ये मंदिर ही जा रहे होंगे। तो ज़्यादा दूर नहीं है, सड़क से नज़दीकी है काफ़ी, मतलब 500 मीटर आप कह सकते हैं अगर देखा जाए तो, है ना। ये देख सकते हैं आप। तो ये है मंदिर प्यारा सा। अभी जो है पानी है काफ़ी, तो तो मंदिर पहुंचने वाले हम। यहाँ जो धारी देवी का मंदिर है ये अलकनंदा नदी में है यहाँ पे, ठीक है। तो ये देखिए हम गेट से यहाँ एंटर करते हुए अंदर मंदिर की तरफ, है ना। तो यहाँ सड़क से ही है, नज़दीकी है, ज़्यादा दूर नहीं है। और ये जो धारी देवी हमारा, ये श्रीनगर गढ़वाल में आती है, ठीक है। श्रीनगर गढ़वाल में पौड़ी के पौड़ी ज़िले में आती है। और जो मंदिर है वो माँ काली को यहाँ समर्पित है, ठीक है। इन्हें हम उत्तराखंड की संरक्षक और पालिका देवी के रूप में भी इन्हें जानते हैं, ठीक है। और नवरात्र में जो माँ के विशेष जो है रूप जो है देवी कालीश्वर की पूजा की जाती है यहाँ पे मंदिर में। और मंदिर में जो देवी की जो मूर्ति है सिर्फ ऊपरी भाग है, देखिए कितना प्यारा मंदिर है ना। सिर्फ ऊपरी भाग है मंदिर में, यहाँ जो निचला भाग है वो माँ मैठाणा के नाम से प्रसिद्ध है, ठीक है। और जो माँ की जो प्रतिमा थी यहाँ पे वो 16 जून 2013 को हटाई गई थी, क्योंकि जो।
पानी का जो जल स्तर था वो बढ़ता ही जा रहा था, है ना, तो इसलिए हटानी पड़ी। और यहाँ पे जो डैम है वो हाइड हाइडिल पावर प्रोजेक्ट है जो 303 मेगावाट का है, ठीक है। और मंदिर के इलाके में जो है यहाँ जो स्थानीय लोग हैं इनकी काफ़ी जो है धारणाएँ रहती है मंदिर के बारे में। कहते हैं कि जो माँ की जो मूर्ति है, यानी कि जो ऊपरी भाग है उनका सिर वहाँ पे, उसके जो है तीन सौ रुपये पहले एक लड़की का है, फिर महिला का है और लास्ट में जो है वृद्ध महिला का है, ठीक है। तो तीन स्वरूप जो है माँ के यहाँ पे है। और माता जो धारी देवी जो थी वो सात भाइयों की इकलौती बहन थी, ठीक है, सात भाइयों की। और माँ जो थी अपने सातों भाइयों से बहुत प्रेम करती थी, ठीक है, उनके लिए खाना भी बनाती थी, उनकी सेवा करती थी पूरे तन मन से, ठीक है। तो माता जो धारी देवी मात्र जब सात साल की थी और भाइयों को जब पता चला कि जो इकलौती बहन है उनकी, उसके क्या है जो ग्रह भी काफ़ी ख़राब थे, ठीक है, तो वो जो ग्रह ख़राब होने के कारण उनसे जो भाई थे वो सारे नफ़रत करने लग गए थे। नफ़रत नफ़रत बचपन से ही वो करते थे, क्यों? क्योंकि जो माँ का जो रंग था वो रंग भी जो है माँ का सांवला था, ठीक है। और सात भाइयों को अपना सब कुछ मानते जो माता थी, मानना भी चाहिए था, क्योंकि जो माँ के जो माता पिता थे वो बचपन में उनके गुजर गए थे और उनका जो पालन पोषण करा था वो उनके सातों भाइयों ने करे थे, करा था, है ना। तो ये प्यारा सा मार्केट अभी पूरा खुला नहीं है, यहाँ पे हल्का फुल्का ही खुला है, तो जो भी है मैं दिखा रहा हूँ आपको, है ना। अब जो एक समय था कि माँ के जो पांच भाइयों की जो है मौत हो गई थी, तो ये लंबा पूरा एक रास्ता है, यहाँ पे देख सकते हैं आप, नदी के जो डैम बना है नदी के ऊपर पूरा ये जाने के लिए यहाँ पे, है ना। भीड़ तो अभी है नहीं, काफ़ी कम लोग आए हुए हैं, लेकिन आ रहे हैं लोग, है ना। अब हम जा रहे हैं धीरे धीरे मंदिर की ओर, है ना। तो मैं बता रहा था आपको कि एक समय था जब माँ माँ के जो है पांच भाइयों की मौत हो गई थी, केवल दो शादीशुदा भाई बचे थे, ठीक है। तो उन्हें लगा कि शायद जो पांच भाइयों की मौत है इन्हीं के कारण हुई हुई है, क्योंकि इनके जो ग्रह थे वो ख़राब थे, ठीक है। अब उनके मन में अवधारणा बन गई। फिर दोनों भाइयों को जो डर सताने लग गया लग गया था कि कहीं जो माँ के कारण ही जो है हमारी भी मृत्यु ना हो जाए। तो उन दोनों भाइयों ने जो है डर सताने लग गया था। और माँ जब तेरह साल की थी, मात्र तेरह साल की थी, तो दोनों भाइयों ने क्या करा, सिर जो उनका धड़ से अलग करके रातों रात उन्हें नदी में बहा दिया था। तो उनका जो सिर जो है यहाँ पे जगह है कल्यासौंड धारी नामक जो जगह थी, ठीक है। तो यहीं पे जो है माँ का सिर जो है बह के आया था। और जो ऊपरी जो धड़ था इनका, सर से नीचे का जो भाग था वो है रुद्रप्रयाग कालीमठ में माँ मैठाणी के नाम से वहाँ पे जाना जाता है, ये प्रसिद्ध है वहाँ पे। तो अगर कभी लगे आपको टाइम तो ज़रूर जाना वहाँ पे घूमने के लिए, क्योंकि यहाँ को तो हमने भी दिखा दिया है थोड़ा आपको नज़ारा, है ना।
तो माँ का जो सिर था जब बहते नदी में आया यहाँ पे, तो एक नदी किनारे आदमी जो है कपड़े धो रहा था, है ना। तो उन्हें जो है आवाज़ सुनाई दी कि बचाओ इस तरह से कि मुझे निकालो यहाँ से। तो उन्होंने देखा कि नदी तो बहुत गहरी है, है ना, तो इसमें पैर रखूँगा तो डूब जाऊँगा। तो जब आवाज़ें आई, जब उन्होंने हिम्मत रखी, माँ ने बोला कि तुम रखो कदम, मैं तुम्हें रास्ता दिखाऊंगी। तो तभी से जो है फिर सर निकाल के उन्होंने देखा कि ये तो खाली सर है, तो फिर पूरे सर को विस्थापित करती है माता, पूरा व्याख्यान बताती उन्हें कि मैं ऐसे था, ऐसा था कि सात भाई थे मेरे, है ना। तो इस तरह से जो है धारी देवी के यहाँ पे पूरा मैंने आपको बता दी जानकारी यहाँ पे। तो ये हम अब घर की तरफ जा रहे हैं। फाइनली जो है हमें मंदिर के दर्शन कर लिए हैं यहाँ पे, थोड़ा बहुत फ़ोटो शोटो ले लिए हमने, अपनी सेल्फी वगैरह जो भी लेनी थी भाई ने भी, है ना। तो ये है मंदिर, नदी के बीचों बीच में देख सकते हैं, और बगल में जो है पुल भी है। यहाँ पे भी छोटा सा एक मंदिर है। और अब हम जा रहे हैं ऊपर, रास्ता भी देखिए बिल्कुल कोई वो नहीं है। ये मंदिर का गेट है।